दोस्तों ईयरफोन सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाने वाला एक्सेसरी है स्मार्टफोन का, और आजकल तो टाइम True Wireless Earbuds का चल रहा है। हर किसी को True Wireless Earbuds ही खरीदना है, खास करके तब से जब से अधिकतर कंपनीज ने अपने फ्लैगशिप डिवाइसेस में 3.5 पॉइंट mm जैक निकालना शुरू कर दिया है। ऑब्जेक्टिव यही है कि इनका सेल बढ़े, और इनका भी एक बहुत वाइड रेंज है मार्केट में, 300-400 रुपए से शुरू होकर पच्चीस पच्चीस हज़ार तक के True Wireless Earbuds आते हैं। तो दोस्तों इसी कॉन्टेक्स्ट में मैंने भी खरीदा था Realme Buds Air 2 almost तीन महीने पहले। इसका मैंने व्लॉग भी बनाया था, मैं डाल दूंगा आई बटन में टुवर्ड्स दी एंड. तो दोस्तों मैंने सोचा आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूं मेरा एक्सपीरियंस कैसा रहा इन Realme Buds Air 2 का पिछले तीन महीनों में। तो बेसिकली फाइव पॉइंट्स में हम इस वीडियो को डिवाइड करेंगे, five reasons why you should go with these. साथ ही साथ हम ये भी डिस्कस करेंगे उन रीजंस के बारे में जिनके वजह से आपको इन Earbuds के साथ बिल्कुल नहीं जाना चाहिए। तो बगैर लेट किए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। सबसे पहले दोस्तों क्विकली स्पेसिफिकेशंस जान लेते हैं। ये तो वैसे भी एक एक्सेसरी प्रोडक्ट है, बहुत हेवी स्पेसिफिकेशंस इसके नहीं होंगे फोन या लैपटॉप जैसे। सबसे पहले दोस्तों 25 आवर्स का प्लेबैक टाइम है इस डिवाइस का। 10 मिनट्स चार्ज कर देने से आपको 2 आवर्स का प्लेबैक टाइम एक्स्ट्रा भी मिल जाता है। और दोस्तों ये जो मैंने 25 आवर्स प्लेबैक टाइम कहा ये विदाउट एएनसी है, यानी एएनसी मोड जब ऑफ रहता है, एएनसी ऑन कर देने से 22.5 आवर्स का प्लेबैक टाइम मिलता है, ये कंपनी का क्लेम है। और एएनसी जो है दोस्तों वो है एक्टिव नॉइज कैंसिलेशन, और इस प्रोडक्ट में एक्टिव नॉइज कैंसिलेशन है, ये बहुत अच्छी बात है, अप टू 25 डेसिबल्स। उसके अलावा दोस्तों इस डिवाइस में आपको मिल जाएगा I P x five का water resistance, instant connectivity with Bluetooth 5.2, intelligent touch controls हैं और डुअल माइक नॉइज कैंसिलेशन भी है कॉल्स के लिए। तो ये थे दोस्तों क्विक स्पेसिफिकेशंस। अब आते हैं उन रीजंस पे जिनके वजह से आपको इनके साथ जाना चाहिए। सबसे पहले दोस्तों build quality. Build quality इन Earbuds की काफी अच्छी है, काफी स्टर्डी बिल्ड है, केस का भी और इन Earbuds का भी। देखने से समझ में आता है एक प्रीमियम क्वालिटी का ईयरबड है। रीजन नंबर टू इज दोस्तों इन Earbuds का फिट। इनका फिट मुझे बहुत अच्छा लगा। हालांकि अगर फिट ऊपर नीचे थोड़ा हो रहा है तो और भी ईयर टिप्स दिए हुए हैं केस में, वो लगा के भी आप चेक कर सकते हैं। पर अगर आप गर्दन अपना हिलाते हैं ज़ोर से भी तो भी, क्योंकि मैंने अपने हिसाब से Earbuds लगा के रखे हैं, ईयर टिप्स लगा के रखे हैं सॉरी, तो ये गिर नहीं रहे हैं जैसा आप देख सकते हैं। लेकिन कई बार क्या होता है कि अगर ईयर टिप्स आपके साइज़ के नहीं हैं या फिर क्वालिटी बहुत अच्छी नहीं है अगर Earbuds की, तो वो निकल भी जाते हैं कान से। अब आप बोलोगे कौन ऐसे सर घुमाता है, नहीं घुमाते हैं, लेकिन कई बार लूज़ होते रहता है ना, क्योंकि हम एक्टिविटी कुछ कर रहे हैं, चल रहे हैं या बात वगैरह भी अगर किसी से कर रहे हैं इनको ल, इनको लगाए हुए, तो फिर कई बार प्रॉब्लम आ जाता है मूवमेंट में खास करके। तो उस हिसाब से इनका फिट मुझे बहुत अच्छा लगा। और लॉन्ग आवर्स के लिए भी दोस्तों जब आप इनको पहन के रखते हो तो फिर ये कोई भी प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करते हैं कि इरिटेशन हो रहा है, अच्छा नहीं लग रहा है, निकालना पड़ा, ऐसा कुछ नहीं है। मुझे काफ़ी कंफर्टेबल लगे ये लॉन्ग टर्म में भी पहन के यूज़ करने के लिए। और मुझे लगता है दोस्तों True Wireless Earbuds में comfort one of the main reason होता, one of the main priority होना चाहिए। मेरा तो होता है, आपका भी होना चाहिए, क्योंकि आफ्टर ऑल हम इसको इनको काफ़ी देर पहन के यूज़ करने वाले हैं। आप चाहे गेमिंग करें, चाहे आप कोई लेक्चर सुनें या फिर वीडियो एडिटिंग करें, जो भी आपका पर्पस है, कई बार थोड़ा एक्सटेंड हो ही जाता है टाइम। तो कंफर्ट बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है और कंफर्ट के मामले में ये Earbuds मुझे काफ़ी अच्छे लगे। नंबर थ्री, ऑडियो क्वालिटी। दोस्तों ऑडियो क्वालिटी में मुझे इसका ऑडियो बहुत क्रिस्प लगा, काफ़ी अच्छी क्वालिटी की ऑडियो लगी मुझे, जो भी गाने वगैरह मैंने सुने या लेक्चर या वीडियोस देखे।
उसमें ऑडियो की क्वालिटी बहुत पसंद आई मुझे। ट्रेबल और बेस भी काफ़ी अच्छा है, तो ऑडियो क्वालिटी में भी बहुत अच्छा परफॉर्म किया है और मेरा एक्सपीरियंस रहा है इन Earbuds के साथ। रीज़न नंबर फोर इज दोस्तों एक्टिव नॉइज़ कैंसिलेशन। दोस्तों इन Earbuds का प्राइस है थ्री टू डबल नाइन यानी थर्टी थ्री हंड्रेड रुपीज़ और इस पॉइंट पे एक्टिव नॉइज़ कैंसिलेशन प्रोवाइड करना काफ़ी अच्छा प्लस पॉइंट मुझे लगा इन Earbuds में। हालांकि आप इसको यूएसपी भी समझ सकते हो इस डिवाइस का। कुछ लोगों का मैंने सुना था कि the A N C is not as good as that of Apple AirPods Pro, तो वो तो अंडरस्टूड भी है क्योंकि वो बीस पच्चीस हज़ार के आते हैं, ये कहाँ तीन सवा तीन हज़ार में एक्टिव नॉइज़ कैंसिलेशन दे रहा है अप टू ट्वेंटी फाइव डेसिबल। मैंने इनकी एक्टिव नॉइज़ कैंसिलेशन को चेक किया, बिल्कुल ऐसा नहीं है कि बाहर से एकदम आवाज़ नहीं आएगी, पर बहुत हद तक ए एन सी कट कर देता है बाहर की नॉइज़ को। और ये खास करके तब बहुत हेल्पफुल हो जाता है जब आप कोई फोकस्ड काम करना चाहते हो अपने डिवाइस पे या अपने लैपटॉप पे कनेक्ट करके अगर आप इनको यूज़ कर रहे हो तो। मान लो आपको एक प्रेजेंटेशन तैयार करना है या वीडियो एडिट करना है या फिर आप गेमर हो तो आपको गेमिंग करना है काफ़ी देर तक फोकस्ड वे में, तो फिर आप ए एन सी ऑन करके इसको यूज़ कर सकते हो और आपका जो आउटपुट होगा वो बेटर होगा क्योंकि आप एक फोकस तरीके से काम कर पाओगे, बहुत ज़्यादा नॉइस वगैरह बाहर से नहीं आएगा उस सेंस में। तो येस, उस सेंस में ए एन सी इस डिवाइस में मुझे काफ़ी हेल्पफुल लगा। उसके बाद दोस्तों नंबर फाइव पे आता है कनेक्टिविटी। इसका कनेक्टिविटी मुझे बहुत सीमलेस लगा, बस एक बार पेयर करना पड़ा, उसके बाद से as soon as you open the lid ये अपने आप कनेक्ट हो जाता है और वापस बंद करने से डिस्कनेक्ट भी हो जाता है। और जैसे ही आप इन Earbuds को अपने कान से निकालते हो, जो भी प्ले हो रहा है आपके मोबाइल में वो पॉज हो जाता है। तो उस सेंस में दोस्तों कनेक्टिविटी में भी ये डिवाइस काफ़ी अच्छा है। साथ ही साथ दोस्तों आपको इन Earbuds के साथ Realme Link ऐप का भी सपोर्ट मिलता है।
तो ये है दोस्तों Realme Link ऐप। सबसे पहले दिख रहा है Realme Buds Air 2 connected है। नीचे लिखा है दोस्तों वर्चुअल एक्सपीरियंस। ये इतने सारे डिवाइसेस हैं जो Realme के आप कनेक्ट कर सकते हैं उनको बाई करके। और बेसिकली अभी टाइम चल रहा है इकोसिस्टम बनाने का, हर कंपनी अपना इकोसिस्टम बना रही है। वैसे ही Realme ने भी बहुत सारे प्रोडक्ट्स लॉन्च करके आप एक इकोसिस्टम टाइप एक्सपीरियंस कर पाएँ उसके लिए इतने सारे प्रोडक्ट्स हैं अवेलेबल आपके लिए, जो कि आप इसी एक ऐप से सारे डिवाइसेस को कंट्रोल कर सकते हैं। अगर मैं Realme Buds Air 2 पर टैप करूं तो यहाँ पे दिख रहा है नॉइज़ कंट्रोल, अभी नॉइज़ कैंसिलेशन ऑन है। आप चाहें तो यहाँ नॉर्मल मोड भी ऑन कर सकते हैं, ट्रांसपेरेंसी भी ऑन कर सकते हैं। यहाँ से साउंड इफेक्ट्स अभी बैलेंस है, आप ब्राइट या बेस बूस्ट प्लस भी कर सकते हैं। वॉल्यूम इन्हांसर ऑन है, नीचे गेमिंग मोड दिया हुआ है, गेमिंग मोड भी आप इन्हांस कर सकते हैं, फिर मतलब ऑन कर सकते हैं। नीचे अदर में दिया दोस्तों इन ईयर डिटेक्शन, वो ऑन किया हुआ है ताकि जैसे ही मैं Earbuds को अपने कान से हटाऊं जो भी प्लेबैक हो रहा है फ़ोन पे वो स्टॉप हो जाए। ऑटो आंसर, जैसे ही मैं Earbuds को निकालूं केस के अंदर से तो कॉल रिसीव हो जाए। तो ये सारे सेटिंग्स आप यहाँ से मैनेज कर सकते हैं। आप चाहें तो कुछ चेंजेस भी कर सकते हैं ये बटन सेटिंग्स वगैरह में जाके। सबसे ऊपर दिया है दोस्तों कि आपके Earbuds कनेक्टेड है, लेफ्ट में 80%, राइट में 80% और केस में 60% चार्ज है। ये सारे डिटेल्स आपको दिख जाएंगे। तो इस ऐप की मदद से आप सब कुछ देख सकते हैं जो इन Earbuds से रिलेटेड है।
और एक एक्स्ट्रा पॉइंट भी अगर इसमें मैं जोड़ना चाहूँ तो वो होगी इसकी बैटरी। अभी तक पिछले तीन महीनों में मुझे इसकी बैटरी बहुत अच्छी लगी है। मतलब ऐसा एक बार भी नहीं हुआ कि मैं लॉन्ग आवर्स के लिए इसको यूज़ कर रहा हूँ और, और बैटरी के वजह से ये बंद हो गए हों या मुझे चार्ज में लगाना पड़ा हो, मेरे काम में कोई
बीच में हिंड्रेंस क्रिएट हुआ हो, ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ है। तो बैटरी भी हम कह सकते हैं इस प्रोडक्ट की अच्छी है। अब बात करते हैं दोस्तों कुछ रीजंस के बारे में जिनकी वजह से आपको इन Earbuds के साथ नहीं जाना चाहिए। सबसे पहले दोस्तों ये जो Earbuds हैं इनको इनसे निकालना और वा-, फिर वापस रख देना ये बहुत सिंपल और ईजी प्रोसेस नहीं है। अनलाइक अदर Earbuds, बहुत सारे जैसे मेरा ये जो वन प्लस बड्स जी है, इनको निकालना और वापस रख देना बहुत आसान है। कई बार ऐसा होता है कि मेरे एक हाथ, उसी हाथ में फ़ोन भी और ये भी है और मैं आसानी से निकाल लेता हूँ। लेकिन इन Realme Earbuds 2 में ये कभी एक स्ट्रगल हो जाता है। देखिए ये एक साथ मैं दोनों निकालना चाह रहा हूँ, नहीं निकल रहा। एक बार मैंने निकाला भी था, दोनों फेंका गए थे, गिर गए थे दूर दूर। उस सेंस में दोस्तों ये उतना ईजी नहीं है इसको निकालना और वापस रखना। आपको ध्यान दे के एक को निकालना पड़ता है, फिर दूसरे को निकालना पड़ता है और फिर यूज़ करना पड़ता है। तो ऐसा नहीं है कि आप कुछ और काम किसी से बात कर रहे हैं या कुछ और काम करते करते ये कर, कर लिए, थोड़ा टफ है। तो ये मुझे एक थोड़ा डाउन साइड लगा, यहाँ कंपनी को ध्यान देना चाहिए था। उसके अलावा दोस्तों यहाँ जो बीच में लाइट है जो कि बैटरी को इंडिकेट करता है, ये लाइट मुझे लगता है थोड़ा और बड़ा होना चाहिए था। और थोड़ा और बड़ा होता तो फिर क्या होता कि वो जो रेड लाइट है या ग्रीन लाइट है वो थोड़ा और क्लियरली दिखता। तो ये मुझे एक दूसरा डाउन साइड लगा। तीसरी बात है दोस्तों, ये हालांकि मैं इसको कॉन में नहीं डालूंगा, पर ऐसे ही मुझे लगा ये एक पॉइंट ऑफ डिस्कशन हो सकता है। इसका जो डिज़ाइन है केस का, अगर डिज़ाइन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है तो फिर आप देख सकते हैं ये हालांकि एक सब्जेक्टिव मैटर है, हो सकता है आपको इसका डिज़ाइन अच्छा लग रहा हो, मुझे पर्सनली बहुत अपील नहीं किया इसका डिज़ाइन, पर फिर भी पर फिर भी क्योंकि मुझे प्रोडक्ट से ज़्यादा मतलब था, उनकी क्वालिटी से ज़्यादा मतलब था, ईयरबड से मतलब था, इसलिए मैंने ले लिया। पर ये आप देख सकते हैं कि इसका डिज़ाइन क्या आपके लिए उतना बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर है और क्या आपको पसंद आ रहा है, दैट्स अ सब्जेक्टिव मैटर और ये आप पे है। और दोस्तों फोर्थ रीज़न जिसकी वजह से आपको इनके साथ नहीं जाना चाहिए वो है अगर आपका budget कम है, अगर 1500, 2000, 2500 तक आपका budget है तो मैं नहीं कहूँगा कि आप अपना budget इंक्रीज़ करिए। और ये सिर्फ इस डिवाइस के लिए नहीं, किसी भी और प्रोडक्ट के लिए, जब तक जो आपका budget इंप्रूव हो रहा है, इंक्रीज़ हो रहा है, वो वर्थ इट नहीं है, तब तक budget इंक्रीज़ करने का कोई बहुत ज़्यादा पॉइंट नहीं बनता। तो अगर आपका budget 1500 2000 तक है तो उस रेंज में भी काफ़ी अच्छे अच्छे Earbuds आ जाते हैं, तो आप उनके साथ जा सकते हैं। ज़रूरत नहीं है आपको 3000, 3200, 3300 तक अपने budget को इंक्रीज़ करने की। तो दोस्तों इन रीजंस को कंसिडर अगर आप कर रहे हैं तो फिर आप बाकी Earbuds की तरफ भी देख सकते हैं, और पहले के जो 5 प्रोज थे उसमें से अगर आप कुछ कंसिडर कर रहे हैं तो फिर you can definitely go with this earbud. मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दे रहा हूँ, आप इन Earbuds को चेक कर सकते हैं। तो यही था दोस्तों आज का वीडियो, छोटा सा मैंने सोचा इसका प्रोज एंड कॉन्स टाइप का एक रिव्यू मैं कर दूं, क्योंकि मैं 3 महीने से इसको यूज़ कर रहा हूं। आई बटन में मैं लिंक डाल दूंगा उस ब्लॉग का जिसमें हमने इसको परचेज किया था। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा और हेल्पफुल लगा होगा तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों में, जो कि क्योंकि हम Earbuds वगैरह अक्सर खरीदते ही रहते हैं तो किसी की हेल्प हो जाएगी। कुछ और क्वेश्चन है आपके दोस्तों तो कमेंट करके मुझे जरूर बताइएगा। फेसबुक या इंस्टाग्राम पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कर लें। साथ ही साथ दोस्तों अगर आप देखना चाहते हैं बोट एयरडोप्स 441 का ओवरव्यू, जो कि मेरा one of the most popular videos है अभी तक मेरे चैनल पे, तो आप लेफ्ट वाले वीडियो पे क्लिक करके देख सकते हैं, राइट वाले वीडियो पे क्लिक करके आप एम एस आई मॉडर्न 14 का रिव्यू देख सकते हैं। तो मैं मिलता हूं दोस्तों आपसे अगले वीडियो में। Thank you so much for watching.